अब आसान शब्दों में जानने की कोशिश करते हैं कि भूकंप आता क्यों है। पहला, टेक्टोनिक फॉल्ट। दूसरा कारण, ज्वालामुखी भूकंप। तीसरा भूकंप जो है एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल।
देखिए, भूकंप आने के दो तीन कारण होते हैं। जैसे मैंने एक पहले बताया टेक्टोनिक टेक्टोनिक में से अगर कोई फॉल्ट है मेजर, और फॉल्ट में लगभग जैसे हमारी हम देखते हैं कि वर्ल्ड को पूरे बारह प्लेट्स में बांटा हुआ है, तो प्लेट की मूवमेंट चलती रहती है। कुछ कुछ प्लेट्स एक दूसरे से टकराती हैं, कुछ प्लेट्स एक दूसरे से दूर जा रही हैं, और कुछ प्लेट्स एक एक दूसरे के जिसे कहते हैं कि वो, वो क्रश हो रही हैं, जिसे हम ट्रांसवर्स बाउंड्री कहते हैं। तो ये तरह की प्लेट्स हैं। तो ये प्लेट की मूवमेंट से क्या है कि रॉक्स में स्ट्रेस इंक्रीज होता है, आपकी स्ट्रेन एनर्जी स्टोन होती है। तो जब भी रॉक की स्ट्रेंथ से ज़्यादा एनर्जी आप उसको देंगे तो वो रॉक ब्रेक करेंगी। तो वो ब्रेक करने से क्या है कि अर्थक्वेक्स आते हैं। दूसरा कारण है अर्थक्वेक आने का, वोल्केनिक अर्थक्वेक्स कहते हैं। जैसे अगर कोई बड़ा वोल्केनो है, वो मतलब वोल्केनो फूटने वाला है, कोई वोल्केनो इरप्ट होने वाला है, तो उससे क्या होता है, इरप्शन की इतनी एनर्जी होती है कि आसपास की रॉक्स ब्रेक होती हैं। तो उस उससे जो अर्थक्वेक्स आते हैं, लेकिन वो अर्थक्वेक छोटे छोटे होते हैं, मैक्सिमम मैग्नीट्यूड फाइव तक आ सकता है उसमें, उसको वोल्केनिक अर्थक्वेक्स कहते हैं। और एक होता है एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल मीन्स मीटियोराइट, जिसकी बहुत ही रेयर है। जैसे कोई बड़ा अगर मीटियोराइट स्पेस में से आकर अगर टकराए, वो अर्थ अर्थ से टकराए, तो उससे जो कंपन पैदा होगी वो उसको हम कहते हैं, जिसे कहते हैं meteorite impact due to meteorite earthquakes कहते हैं उसको, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल जिसे कहते हैं।
Earthquake के प्रकार की बात करने के बाद अब बात करते हैं कि भूकंप की तीव्रता कैसे मापी जाती है और गुजरात में इसके कितने स्टेशंस हैं।
एक्चुअली गुजरात में देखें तो गुजरात का जो नेटवर्क है वो पूरे इंडिया में इतना नेटवर्क किसी स्टेट स्टेट में नहीं है। तो गुजरात में हमारे पास हमने 170 जो स्टेशन है हमारे गुजरात में, पूरे गुजरात में फैले हुए हैं, जहाँ छोटे छोटे भूकंप भी आते हैं वो भी हम रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो उसकी हम तीव्रता बता सकते हैं, वो कितनी डेप्थ पे आया और वो उसका उद्गम स्थल कौन सा है, ये हम आपको डिटेल में बता सकते हैं। तो जनरली मैग्नीट्यूड उसको हम तो उसकी तीव्रता के लिए जनरली एक होता है मैग्नीट्यूड स्केल, आपने काफ़ी पढ़ा होगा रिक्टर मैग्नीट्यूड स्केल। तो रिक्टर मैग्नीट्यूड स्केल जो था वो जनरली चार्ल्स रिक्टर एक साइस्मोलॉजिस्ट थे, उन्होंने कैलिफोर्निया रीजन के लिए बनाया था। बट उसमें क्या है कि आप उसमें अगर करेक्शन फैक्टर्स लगाएं, जैसे गुजरात का हमने इतना स्टडी किया तो हमें पता है कि उसमें कितना आपको करेक्शन लगाना है, तो करेक्शन लगाने के बाद हम लोकल मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं। बट अभी जब से इंस्ट्रूमेंट डिजिटल टेक्नोलॉजी आ गई, अभी जितने भी हमारे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं सब डिजिटल इक्विपमेंट्स हैं। तो डिजिटल इक्विपमेंट से क्या है कि हम जनरली उसकी एनर्जी निकाल सकते हैं कि अर्थक्वेक में कितनी एनर्जी हुई। उससे जो हम जनरली मैग्नीट्यूड मूवमेंट से निकालते हैं उसे हम मूवमेंट मैग्नीट्यूड कहते हैं। तो अब आजकल के हम लोग जितने साइस्मोलॉजिस्ट हैं वो मूवमेंट मैग्नीट्यूड निकालते हैं, जिसका कोई सेचुरेशन नहीं है। जनरली रिक्टर मैग्नीट्यूड जो वो क्या है कि अगर सिक्स मैग्नीट्यूड के बाद वो सेचुरेट हो जाता है, बट मूवमेंट मैग्नीट्यूड स्केल है वो सेचुरेट नहीं होता है। उससे हम क्या कहते हैं, डिजिटल में कोई भी जैसे अर्थक्वेक आया उसका हम डिजिटल डाटा प्रोसेस करके मूवमेंट निकालते हैं, साइस्मिक मूवमेंट कितना था उसमें, और उसके बेस पे जो हम मैग्नीट्यूड निकालते हैं उससे हम मूवमेंट मैग्नीट्यूड कहते हैं।
आइए अब जानते हैं कि गुजरात में किस जगह है भूकंप का कितना खतरा।
एक्चुअली में एक ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने पूरे अर्थ को साइस्मिक जोन्स चार जोन्स में डिवाइड किया है, जोन टू टू जोन फाइव। तो जोन टू जो है वो उसमें भूकंप आने का खतरा सबसे कम है और जोन फाइव में भूकंप आने का खतरा सबसे ज़्यादा है। लेकिन पूरे भारतवर्ष में गुजरात ही ऐसा राज्य है जहाँ सारे जोन्स हैं, जोन टू भी है, थ्री भी है, फोर भी है, फाइव भी है। तो जो कच्छ का जो पूरा डिस्ट्रिक्ट है वो पूरा जोन फाइव में है और कच्छ से लगा हुआ एक पट्टी है अस्सी से सौ किलोमीटर की, जिसमें द्वारका, जामनगर, मोरबी ये एरिया आता है, ये जोन फोर में आता है। और पूरा सौराष्ट्र, पूरा दक्षिण गुजरात ये पूरा जोन थ्री में आता है। और एक जो अरावली से लगा हुआ एरिया है नॉर्थ ईस्ट गुजरात, बिल्कुल जो दाहोद का एरिया है, ये सब ये सब एरिया जोन टू में आता है। जोन एट में, जोन फाइव में जो है मैक्सिमम आठ मैग्नीट्यूड का Earthquake आ सकता है, जोन फोर में सात मैग्नीट्यूड का, जोन थ्री में छः मैग्नीट्यूड का और जोन टू में फाइव मैग्नीट्यूड का।
प्राकृतिक आपदाओं से जूझने के लिए क्षेत्रीय रणनीतियों के साथ एक स्पष्ट राष्ट्रीय नीति की भी जरूरत है। देखना ये होगा कि परंपरागत ज्ञान के साथ हम आधुनिक विज्ञान को कितना जोड़ सकते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट उज्जवल ओझा के साथ सौम्या सिंह, ahmedabad, Gujarat Tak.